हाई गाईज, वेलकुम बैक टू माई चैनल, आज का जो वीडियो है, यह है फुल फेस मेकप अंडर रूपीज हंडर प्रोड़क्ट्स, यह जो चैलिंज दिया है, यह एजजी जूलरी ने दिया है, श्रेया जिसका नाम है, और वो मेरी फेवरेट है, हर किसी ने यह चैलिं मुझे मस्कारा नहीं मिला, तो मैंने मिस्कलेर का मस्कारा लिया है, जो कि है 180 रूपीज का, यह भी मैंने लोकल मार्केट से ही लिया हुआ है, अगर आपको ऐसा लगता है कि कुछ छूट गया है, और आप मुझे कुछ एड़वाइज या सजेशन देना चाहते हो, तो फि चलो बढ़ते हैं आगे बताते हो आपको कैसे करना है यह मेक अप, तो सबसे पहले एलोएरा जेल लेंगे, यह 40 रूपीज का आता है, इसे एज प्राइमर लगा रही हुँ मैं, अब लेंगे पॉंस बीबी क्रीम, यह कुछ 80 रूपीज का आता है, इसे इस तरह ब्लेंड क लिए है यहाँ पे, यह बेस्ट कंसीलर का काम करता है, इसे अपने फिंगर के हेल्फ से ही इस तरह लगाना है अपने डाक सरकल पे, और अगर आपको कहीं पे डिस कलरेशन हो, तो आप इसे एजीली हाइट कर सकते हो, और बहुत ब्लेंड हो जाता है, यह मिझे बहुत पसं पाउडर लिया है, यह सबसे छोटा वाला बॉटल आता है, जो की फिफ्टीन रूपीस का है, अब इसे ब्रश के हेल्फ से हम सेट कर लेंगे, जहां हमने कंसीलर लगाया है, वो सब जगे सेट करना बहुत ज़रूरी होता है, तो इस तरह मैंने सेट कर लिया है, और एक अब यहां पर ब्लेंडिंग ब्रश लेकर मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है, ताकि कोई हार्श लाइन नहीं कर लिया है, यह कुछ फिफ्टी रूपीस का लिया है, और इसे अपने आउटो कॉर्णर पे इस तरह लगाना है, और ब्रश के हेल्प से अच्छे से ब्ले ब्लेंड कर लिया है, ताकि कोई हार्श लाइन नहीं दिखे, और अब यहां पर मैंने आईशाइडो लिया है, यह मिस्क्लिया का है, इन दे शेड फॉर फाइव नाइन और यह कुछ रूपीस का मिला है, इसे इस तरह फिंगर के ही हेल्प से हमें लगाना है, उसके बाद ह इसे बहुत अच्छा लगा कि लैक इस रेंज में आईशाइडो और वो भी मिस्कलिया का, तो बेस्ट पार्ट है, और इसमें बहुत सारे शेड जाते है, फिलाल तो मैंने दो शेड लिया है, सिर्फ एक गोल्डन और एक ब्ल्यू, तो गोल्डन वाला हम एज हाईलेटर य ब्रश के हेल्फ से, और यह बहुत प्यारा लगता है, जब आप ब्ल्यू करते हो, तो लूर लैश लाइन को भी ब्ल्यू करें, तो बहुत अच्छा लगता है, अब जो पॉल आउट है, या जो पाउडर हमने लगा था, उसे ब्रश के हेल्फ से निकाल लिया है, अब यह बेस्ट लगा मुझे इस वीडियो में मैंने इसे आक्चिली ट्राइ किया I hope आपको भी अच्छा लगाओ एक मस्कारा ब्रश के हेल्प से मैंने अपने आई ब्रोज को डिफाइन कर लिया है काजल के ही हेल्प से तो अगर आपके पास like travel कर रहे हो और आपके पास ब्रोज के लिए कुछ नहीं तो no worries आप ऐसे कर सकते हो यहाँ पर eyeliner यूज किया है मैंने और यह eyeliner आपको तो पता ही होगा कुछ 100 रूपीज का आता है और यह बहुत पहले से मैं यूज कर रही हूँ मुझे बहुत पसंद है यह eyeliner lipstick लिया है मैंने यहाँ पर L18 का यह shade है P26 और यह कुछ 100 रूपीज का आता है अब यह golden shade है जो मैंने आपको अल्रेडी बताया था कि मैंने 2 shade लिया है इसे as a highlighter यूज कर रही हूँ मैं inner corner पे अपने नोस पे और अपने चिक्स पे सब जगे में इसे से हाइलाइट करूँगी अब बलाश के लिए मैंने सेम लिपस्टिक यूज किया है क्योंकि यह बहुत best मुझे लगता है अब अपने कोई भी लिपस्टिक को as a blush यूज कर सकते हो अब मस्कारा के लिए मैंने यहाँ पे मिस क्लियर का लिया है यह कुछ 180 का है अच्छली मुझे मिलाई नहीं कोई भी मस्कारा बट आइटेल यू यह मस्कारा मुझे बहुत पसंद आया बहुत बहुत अच्छा है अब यह आईशाइडो की बारे मैंने अल्रेडी आपको बताया था हम इस एज हाइलाइटर यूज कर रहे है यहाँ पे और यह मेकप ड़न तो गाइज आए होप आपको मेरे यह वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज अच्छा लगे तो लाइक करना इस वीडियो को भूलना नहीं लाइक करना और कॉमेंट करके तो मुझे बताना मुझे क्या और मिल सकता था 100 रूपीस के अंदर तो जैसे कि मुझे contouring के लिए कुछ नहीं मिला तो फ्लीज मुझे बताना कि contouring के लिए क्या ऐसा मैं use कर सकती ती जो 100 रुपेस के अंदर आता हो तो yes friends ये वीडियो यहाँ पे finish होता है मिलते हूं जल्दी ही next वीडियो में टेक केर बाई